नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस नए वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे pf अमाउंट को ऑनलाइन विड्रॉ कैसे करना है या फिर क्लाइम के लिए अप्लाई कैसे करना है, इसके बारे में हम बात करेंगे। जैसे कि पिछले वीडियो में हमने pf अकाउंट को एक्टिव कैसे करना है, केवाईसी कैसे करना है और उसमें नॉमिनी कैसे जोड़ना है, इसके बारे में हमने बात किया था। बट अभी जो है pf अकाउंट को क्लाइम कैसे करना है, आपके pf अकाउंट में टोटल पैसे कितने हैं या फिर अमाउंट कितने हैं, उसे पता करके आपको क्लाइम के लिए या फिर विड्रॉल के लिए कैसे अप्लाई करना है, स्टेप बाय स्टेप हम इस वीडियो में देखेंगे। तो आपको सबसे पहले जो है इस पोर्टल पर आना होगा, जिसका मैं नीचे लिंक दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्टली भी इस पोर्टल पर आ सकते हो। इस पोर्टल पर आने के बाद आपको यहाँ पर यूएन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा डाल के आपको यहाँ पे साइन इन कर लेना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर यूएन नंबर और यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना है और यहाँ से आपको लॉगिन कर लेना है। तो आपको यहाँ पे यूएन नंबर और यहाँ पे पासवर्ड डालना है और उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन यानी साइन इन कर लेना है। अगर आपका पासवर्ड आप भूल जाते हो तो आप यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड का जो ऑप्शन दिया है, फॉरगेट पासवर्ड के ऊपर आप क्लिक करके अपना जो पासवर्ड है उसे आप दोबारा से सेट कर सकते हो या फिर दोबारा से जो है आप प्राप्त कर सकते हो। यहाँ पे आपका जो पासवर्ड है वो डालने के बाद आपको यहाँ पे आपको कैप्चा डाल लेना है। कैप्चा आपको मिस नहीं करना है, आपको यहाँ पे कंपलसरी जो कैप्चा दिखाई दे रहा है एज it is आपको यहाँ पे कैप्चा डाल देना है और उसके बाद आपको साइन इन वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप साइन इन वाले बटन पर क्लिक कर देते हो, आपका यहाँ पे जो डिटेल्स है आपको यहाँ पे एक बार कंफर्म कर लेना है। आपका यूएन नंबर, आपका नेम, डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे जेंडर जो है आपको यहाँ पे मेंबर प्रोफाइल में आपको इस तरीके के जो डिटेल्स है आपको यहाँ पे कंफर्म कर लेना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर अगर आपके यूएन कार्ड का यहाँ पे आप डाउनलोड करना चाहते हो, आप यहाँ पे यूएन कार्ड के जो डिटेल्स है आप यहाँ पे यूएन कार्ड मोर इन्फो के ऊपर आप क्लिक करके अपने जो डिटेल्स है आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हो। या फिर आपके कुछ अकाउंट के डिटेल्स या फिर सेटिंग्स जानना हो तो आप यहाँ पे अकाउंट सेटिंग में मोर इन्फो के ऊपर क्लिक करके अपना जो अकाउंट का जो सेटिंग है आप यहाँ से चेक कर सकते हो। जैसे कि आपका जो pf अकाउंट है चार इन सेक्शन में डिवाइड किया गया है, जैसे यहाँ पर व्यू, मैनेज, अकाउंट और ऑनलाइन सर्विस। व्यू में आपको यहाँ पे profile, service history, UAN card और पासबुक। यहाँ पे जो है प्रोफाइल में आपका डेटा यहाँ पे नेम, डेट ऑफ बर्थ इस तरीके का जो डेटा रहेगा। और उसके बाद सर्विस हिस्ट्री में आपने जहाँ जहाँ पे काम किए होंगे उसका डेटा, और उसके बाद यूएन कार्ड और पासबुक में आपने जितना अमाउंट यहाँ पे जो जमा हुआ है आपके pf अकाउंट में पासबुक में आपको दिखाई देगा। और उसके बाद आपको यहाँ पे मैनेज में जो है basic details, contact details, KYC और नॉमिनी जो है इस तरीके के जो डिटेल्स है आपको केवाईसी यानी मैनेज के ऊपर आपको मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पर बेसिक डिटेल्स में आपका name, date of birth, UAN number।
जेंडर, इस तरीके का जो डेटा रहेगा आपको बेसिक डिटेल्स और कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आपको मिल जाएंगे। जैसे केवाईसी में आपको यहाँ पर बैंक, पैन और आधार जो है आपको केवाईसी करना होता है और उसके बाद नॉमिनी में आप यहाँ पे जो है नॉमिनी आप दर्ज कर सकते हो। जैसे आपको क्लाइम करने के लिए केवाईसी कंपलसरी करना होता है। जैसे आप केवाईसी के ऊपर क्लिक करते हो, यहाँ से आपका पैन और आधार जो है अप्रूव्ड होना चाहिए। जैसे यहाँ पर देखिए, हमने ऑलरेडी यहाँ पर डॉक्यूमेंट टाइप यहाँ पे पैन और बैंक में जो है यहाँ पे स्टेटस अप्रूव्ड दिखाई दे रहा है। इस तरीके से आपका भी अप्रूव्ड होना चाहिए, तभी आप जो है pf अकाउंट क्लाइम के लिए या फिर विड्रॉल के लिए आप जो अप्लाई कर सकते हो। जैसे यहाँ पर देखिए, हमने ऑलरेडी केवाईसी जो है कर चुके हैं, तो यहाँ पे अप्रूव्ड दिखाई दे रहा है। तो हमें क्लाइम करने के लिए कंपलसरी अप्रूव्ड यहाँ पे दिखाई देना चाहिए, आपका केवाईसी डन होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकेंगे। अकाउंट का जो सेक्शन है इसमें आप जो है चेंज पासवर्ड का यूज़ करके अपना जो पासवर्ड है, अपना जो pf अकाउंट का पासवर्ड है उसे आप इजीली जो है चेंज कर सकते हो। और उसके बाद ऑनलाइन सर्विसेज में जो है आप यहाँ पे क्लाइम इस वाला ऑप्शन जो यूज़ करके आप pf अकाउंट का जो भी विड्रॉल मनी रहेगा आप यहाँ पे जो है क्लाइम कर सकेंगे। और इसमें जो है आपका one member one EPF account जो है आप यहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकेंगे। और उसके बाद ट्रैक क्लाइम स्टेटस इस ऑप्शन का यूज़ करके आपने जो भी क्लाइम के लिए यानी विड्रॉल के लिए जो भी एप्लीकेशन किए होंगे उसका यहाँ पे आप इजीली जो है स्टेटस चेक कर सकेंगे। इस तरीके से इन चार ऑप्शन का आप यूज़ कर सकेंगे। तो आपको क्लाइम करने के लिए सबसे पहले जो है ऑनलाइन सर्विसेज में जो है आपको क्लाइम करने के लिए, एडवांस क्लाइम करने के लिए आपको हमारे पासबुक में जितना अमाउंट है आपको मालूम रहना ज़रूरी है। तो आपको यहाँ पे व्यू के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे पासबुक के ऊपर क्लिक करना है और अपने, अपने अकाउंट में जो है, अपने pf अकाउंट में जितना अमाउंट रहेगा तो उसे पता करने के लिए आपको इस वाले वेबसाइट पर आने के बाद आपको जैसे आप पासबुक पे क्लिक करते हो इस वाले ऑप्शन पे आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर सिंपली जो है यूएन नंबर, पासवर्ड डालना है और कैप्चा डाल के आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। जो भी आपने पासवर्ड अभी फिलअप किया था उसी पासवर्ड को यहाँ पे डालना है और सेम जो कैप्चा दिखाई दे रहा है आपको एज it is captcha यहाँ पर डालना है और उसके बाद लॉगिन वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे हमने यहाँ पर कैप्चा जो है रॉन्ग डाल दिया है तो यहाँ पे आपको सही सही कैप्चा जो है आपको यहाँ पे डाल देना है और उसके बाद आपको लॉगिन वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपको लगता है पासवर्ड भी आपको दोबारा से डालना है तो आप यहाँ पे डाल सकते हो, गलत ना हो।
और उसके बाद आपको लॉगिन करना है। जैसे आप लॉगिन कर लेते हो यहाँ पर देखिए आपका जो पासबुक रहेगा आपको इस तरीके से दिखाई देगा, जो आपका name, UAN number, PAN number इस तरीके से दिखाई देगा। और यहाँ पे आपको मेंबर आईडी में जो है आपको यहाँ पे आपने जो भी यानी जहाँ जहाँ पे भी आपने सर्विस किए होंगे या फिर काम किए होंगे उसका यहाँ पे जो है आईडी दिखाई देगा। तो आप यहाँ पे उस आईडी को सेलेक्ट करके आप उसका भी जो है पासबुक चेक कर सकेंगे। जैसे कि यहाँ पर देखिए व्यू पासबुक न्यू ईयरली जो है इस ऑप्शन का यूज करके आप फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करके अपना जो पासबुक है pf अकाउंट का आप इजीली जो है ईयर वाइज जो यहाँ पे सेलेक्ट कर सके और यहाँ पे जो है इजीली देख सकते हो। जैसे यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे और हमारे pf अकाउंट में जो है जितना भी अमाउंट रहेगा आपको इस सेक्शन पे जो है आपको दिखाई देगा। जैसे आपको प्रीवियस ईयर का जो है आपको pf अमाउंट पता करना है तो आपको यहाँ पे प्रीवियस ईयर के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके ऊपर क्लिक करते हमारे प्रीवियस ईयर में जितना भी अमाउंट रहा होगा तो इस तरीके से आपको दिखाई देगा। अगर आपको नेक्स्ट ईयर का यानी अगले यानी चालू जो करंट ईयर चालू है उसका भी आप देखना चाहते हो, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करके आप इजीली देख सकते हो। और उसी तरीके से आप दूसरे मेंबर आईडी को भी सिलेक्ट करके आप यहाँ पे जो है इजीली चेक कर सकते हो। या फिर आपने क्लाइम के लिए अप्लाई किए होंगे तो आप व्यू क्लाइम स्टेटस के ऊपर क्लिक करके आपने जिसके भी क्लाइम के लिए अप्लाई किए होंगे उसका जो यहाँ पे आप इजीली स्टेटस जो चेक कर सकते हो। सेम उसी तरीके से अगर आपको दोबारा से यानी दूसरे मेंबर आईडी का यहाँ पे जो भी आपने जहाँ पे भी सर्विसेज किए होंगे जहाँ पे भी उसका यहाँ पे और दूसरा पासबुक आप चेक करना चाहते हो उसका आपको यहाँ पर मेंबर आईडी सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको व्यू पासबुक के ऊपर क्लिक करना है और अपना फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करना है और उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ से आप जो है जो भी क्लोजिंग बैलेंस रहेगा, जो भी pf का अमाउंट रहेगा आपको यहाँ पे मिल जाएगा। सेम एज इट इज़ आपको प्रीवियस ईयर का अगर आपको चाहिए तो आप यहाँ पे प्रीवियस ईयर के ऊपर आपको क्लिक करना है। आपको जो है प्रीवियस ईयर का जो भी डेटा रहेगा आपको यहाँ पे इजीली जो है मिल जाएंगे। और उसके बाद आपको यहाँ पे कंप्लीटली डेटा आप यहाँ से चेक कर सकते हो। आप चाहे तो प्रीवियस ईयर या फिर नेक्स्ट ईयर यहाँ पे आप चेक करके अपना जो अकाउंट है आपको यहाँ पे बैलेंस नोट कर लेना है। आपको जितना भी अमाउंट का pf अकाउंट में जो है क्लाइम के लिए या फिर विड्रॉल के लिए लगाना है तो उसके बैलेंस को आपको नोट कर लेना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर सिंपली होम पेज पे चले आना है।
होम पेज पर आने के बाद आपको यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज में आपको क्लाइम के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप ऑनलाइन सर्विसेज में आते हो, यहाँ पर आपको सबसे पहला जो ऑप्शन है क्लाइम का, उसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे आप उसके ऊपर क्लिक कर देते हो, आपके सामने इस तरीके का एक पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर अपना जो अकाउंट नंबर है, अकाउंट नंबर और अपना पासबुक यहाँ पे अपलोड करना होता है। तो आपका यहाँ पे जो है मेंबर डिटेल्स आपको इस तरीके से दिखाई देंगे। तो आपको यहाँ पर सिंपली अपना जो एम्प्लॉय का नेम है, नेम, फादर नेम और उनका मोबाइल नंबर, पैन नंबर, यहाँ पे सभी डिटेल्स आपको यहाँ पे कंफर्म कर लेना है और आपका मेंबर आईडी और आपने कब डेट यानी कब आपने उस सर्विस में ज्वाइन किए थे उस कंपनी में, यहाँ पे आप डेट देख सकते हो। अगर आप छोड़ते हो तो आपका एग्जिट भी डेट यहाँ पे मेंशन रहेगा, अदरवाइज यहाँ पे जो देखिए आपको ज्वाइनिंग का डेट दिखाई देगा पर एग्जिट का डेट दिखाई नहीं देगा। तो आपको यहाँ पर सिंपली अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको डालना है। जो भी अकाउंट नंबर आपके PF से लिंक है, यानी केवाईसी के टाइम जो अकाउंट नंबर आपने दिया था वही अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे डालना है और उसके बाद आपको वेरीफाई के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप उसके ऊपर क्लिक कर देते हो, आपको यहाँ पर देखिए आपको certificate of undertaking, I hereby undertake that I agree to the terms and condition, आपको यहाँ पे पढ़ लेना है और उसके बाद आपको येस वाले ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इतना करते ही यहाँ पर देखिए आपका जो अकाउंट नंबर है यहाँ पे वेरीफाइड का यहाँ पे ऑप्शन दिया है, यानी जो टिक मारे इस तरीके से आपको दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पे सभी डिटेल्स आपको यहाँ पे कंफर्म करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और उसके बाद आपको प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लाइम इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए आपके आधार से यानी आपके यूएन से, आपके pf अकाउंट से जो भी अकाउंट लिंक रहेगा, यानी केवाईसी के टाइम आपने जो भी दिया था उसी को आपको यहाँ पे मेंशन करना है, उसी अकाउंट को यहाँ पे देना है। अगर आपके अकाउंट में नेम या फिर किसी भी तरीके का मिसमैच होता है तो यहाँ पे रिजेक्शन हो सकता है। तो आपको यहाँ पे पढ़ लेना है और उसके बाद आपको प्रोसीड ऑनलाइन क्लेम के लिए आपको क्लिक कर देना है। इतना करते आपको वेरीफाई करेगा और उसके बाद आपको I want to apply for यहाँ पे एडवांस जो है आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अगर आप उस कंपनी को छोड़ देते हो तो आप ये आपको जो है एग्जिट का यहाँ पे डेट दिखाई दे दिया होता, बट यहाँ पे जो है एग्जिट नहीं किए तो यहाँ पर जो देखिए आप जिस मेंबर आईडी को भी सेलेक्ट करके अपना पासबुक जो है PF के लिए यानी विड्रॉल के लिए अप्लाई करना चाहते हो उसे आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उस मेंबर आईडी को जिस कंपनी में आपने काम किया हो उसका PF निकालना चाहते हो उसका यहाँ पे चयन करना है या फिर सेलेक्ट करना है।
और उसके बाद आपको यहाँ पर किस पर्पज़ के लिए आप जो है उस pf अमाउंट को जो है आप विड्रॉ करना चाहते हो या फिर क्लाइम करना चाहते हो, उसे आपको यहाँ पे एक बार रीज़न देना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर कितने अमाउंट को आपको ज़रूरत है, आपको उस अमाउंट को यहाँ पे भर देना है और उसके बाद आपको एड्रेस भर देना है। यहाँ पर देखिए जिस जितना भी अमाउंट आप क्लाइम करना चाहते हो या फिर विड्रॉल करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे उतने अमाउंट का जो आपके पासबुक में रहना चाहिए तो उसे आपको पता कर लेना है। और उसके बाद ही आपको यहाँ पर जो है जितने अमाउंट का आप एडवांस में निकालना चाहते हो उस अमाउंट को डालना है और उसके बाद पर्पज़ सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको एम्प्लॉय का एड्रेस और उसके बाद जो है आपको पासबुक या फिर चेकबुक जो है आपको क्लियरली यहाँ पे जो है अपलोड करना है। तो आपको यहाँ पे जो है अपलोड करने के बाद व्यू के ऊपर क्लिक करके अपना जो पासबुक और चेकबुक रहेगा आप देख सकते हो और उसके बाद इस बॉक्स में क्लिक करना है और गेट आधार ओटीपी के ऊपर क्लिक करके आप आधार पे ओटीपी प्राप्त कर सकते हो। उससे पहले आपको यहाँ पे एम्प्लॉय का एड्रेस, यहाँ पे जो भी एड्रेस आपने दिए होंगे पहले केवाईसी के टाइम, उसी एड्रेस को आपको यहाँ पे दोबारा से डाल देना है। और उसके बाद यहाँ पे आपका लोकल एड्रेस यहाँ पे डालने के बाद आपको यहाँ पे स्ट्रीट और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, सिटी और अपना सिक्स डिजिट का जो पिन कोड रहेगा उसे आपको यहाँ पे डालना है। इतना करते ही आपको यहाँ पे पासबुक या फिर चेकबुक जो रहेगा आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। आपको चूज फाइल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और आपने जो भी पासवर्ड यानी जो आपने जहाँ पे भी आपका डॉक्यूमेंट रखा है उसे आपको सेलेक्ट करना है और अपलोड कर देना है। जैसे यहाँ पर देखिए व्यू के ऊपर क्लिक करके अपना जो पासबुक है या फिर चेकबुक है आप यहाँ से इजीली चेक कर सकते हो। क्लियरली दिखाई देना चाहिए, अकाउंट नंबर, नेम, सभी डिटेल्स आपको यहाँ पे जो है क्लियरली दिखाई देने चाहिए। अदरवाइज आपका जो है रिजेक्शन में आ सकता है, तो आपको यहाँ पे क्लियरली जो है आपको अपलोड करना है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो ओनली जेपीजी और जेपीजी फॉर्मेट में आप दे सकते हो। मिनिमम 100 के बी, मैक्सिमम 500 के बी तक ही आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। और यहाँ पे bank account number, IFSC code, name, यहाँ पे क्लियरली आपके चेकबुक हो या फिर पासबुक हो मेंशन होना चाहिए। आपको क्लियरली जो है हम, हमें जो है दिखना चाहिए। इस तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रहा, यहाँ पे आपको नोट किया जाएगा, तो आपको यहाँ पे पढ़ लेना है। उसी तरीके से आपको क्लियरली पासबुक हो या फिर चेकबुक हो अपलोड कर देना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर सिंपली I agree यानी आपको इस बॉक्स में क्लिक करना है और यहाँ पे गेट आधार ओटीपी के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप गेट आधार ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देते हो आपके रजिस्टर मोबाइल पे जो है ओटीपी चला जाएगा, जिसे आपको यहाँ पर ओटीपी डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद आपको valid OTP and submit claim form इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। आपके आधार से जो भी मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उसी के ऊपर ओटीपी जाएगा, जो सिक्स डिजिट का रहेगा तो उसे आपको यहाँ पे डाल देना है। अगर आपके मोबाइल पे ओटीपी नहीं आता है तो आप यहाँ पे रिसेंड ओटीपी का यूज करके अपने मोबाइल पे दोबारा से आप ओटीपी प्राप्त कर सकते हो। ओटीपी आने के बाद आपको यहाँ पे ओटीपी डालना है और यहाँ पे वैलिडेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप उसके ऊपर क्लिक कर देते हो, online claim request is submitting at portal इस तरीके से दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पे जो है हमारा जो फॉर्म है यहाँ पे OTP has been verified, e KYC and EPF advance claim का जो है हमारे यहाँ पे फाइल जो है सबमिट कर दिया है। तो आप यहाँ पे क्लिक here के ऑप्शन पे यूज़ करके आप उसके ऊपर क्लिक करके अपना जो क्लाइम का जो फॉर्म है इस तरीके से आपको दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पे कंफर्म कर लेना है। सभी जो डिटेल्स है आपको यहाँ पे कंफर्म करने के बाद आप अगर इसे डाउनलोड करना चाहते हो आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हो या फिर प्रिंट आउट भी यहाँ से आप इजीली निकाल सकते हो। वैसे तो आपको एसएमएस के द्वारा आपके मोबाइल पे जो है भेज दिया जाता है, बट आपको पीडीएफ होना चाहिए तो आप यहाँ पे जो है पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हो। और उसके बाद अगर आप इसे होम पे चले जाना है और इसका आप स्टेटस देखना चाहते हो, यानी इसका आप कौन से प्रोसेस में कौन से लेवल तक आया है, तो उसका स्टेटस देखने के लिए आपको ऑनलाइन सर्विस में जाना है और यहाँ पे ट्रैक क्लाइम स्टेटस इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक कर देते हो, यहाँ पर देखिए ट्रैकिंग आईडी, फॉर्म टाइप कौन सा है और आपने कब सबमिट किया है और ये आप कौन से डेस्क पर है, करंट स्टेटस अभी कहाँ पर है, हमने अभी अभी सबमिट किया तो यहाँ पे देखिए online claim submitted at portal इस तरीके से दिखाई देगा। अगर आपको पीडीएफ जो है डाउनलोड करना है तो आप यहाँ पे व्यू पीडीएफ के ऊपर क्लिक करके अपना जो पीडीएफ है सेम आप यहाँ से भी जो है डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप किसी वजह से डाउनलोड करना भूल जाते हो तो आप यहाँ से भी इजीली डाउनलोड कर सकते हो। इस तरीके से अपना जो पीएफ का जो अमाउंट है, पीएफ अमाउंट जो है आप विड्रॉल के लिए या फिर क्लाइम यहाँ से जो इजीली कर सकते हो। तो आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है। तो आप यहाँ पे घर बैठे ही अपना जो पीएफ अमाउंट है, पीएफ अमाउंट जो है घर बैठे क्लाइम कर सकते हो या फिर विड्रॉल कर सकते हो। PF के जितने भी काम रहेंगे आप यहाँ से घर बैठे कर सकते हो। जैसे यहाँ पर देखिए पासबुक में भी आप व्यू क्लाइम स्टेटस इसके ऊपर क्लिक करके अपना जो पासबुक है यहाँ पे आप क्लाइम का जो स्टेटस इजीली चेक कर सकते हो। जैसे आपको दोबारा से लॉगिन कर लेना है तो आपको मिल जाएगा, आपको जो है स्टेटस उसका दिख जाएगा। तो आपको PF के संबंधित किसी भी तरीके का Video चाहिए हो तो मैं नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से सभी तरीके के जो वीडियोस है आप देख सकते हो और अपने घर बैठे ही आप pf अमाउंट का जो है विड्रॉल कर सकते हो। और उसी तरीके से आपको pf अकाउंट में केवाईसी कैसे करना है इसके बारे में मैं ऑलरेडी Video बना के रखा है, उसे आप देखना चाहते हो तो उसका भी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्टली देख सकते हो। और उसके बाद PF के जितने भी PF को एक्टिव कैसे करना है, केवाईसी कैसे करना है और नॉमिनी कैसे जोड़ना है, इस तरीके के सभी वीडियोस को जो है हमने ऑलरेडी बना के रखा है। अगर आप देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्टली भी देख सकते हो। आशा करता हूं दोस्तों आपको Video पसंद आई होगी। अगर आपको किसी भी तरीके का प्रॉब्लम आता है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो।